दोस्तों हमारे पास यह आइफोन 14 आया है यह हमारे पास आया है डिस्प्ले चेंज होने के लिए यह पुर्णी डिस्प्ले में आपको दिखा देता हूं यह देखिए डिस्प्ले कितनी भेंकर तरीके से डिस्प्ले टूटी हुई है हम इस सेट पर दूसरी डिस्प्ले भी लगा रहे हैं डिस्प्ले हम जो यह लगा रहे हैं यह ओरिजिनल डिस्प्ले है जब हम आइफोन में इस तरह डिस्प्ले चेंज करते हैं 11 के बाद से तो उसमें यह एक मेसेज आता है इसको उपन करते हैं तो यह कहता है कि अन्नोन पा बट original display है, display change होने के बाद में ये message आ रहा है, तो इस message को fix किया जा सकता है, और कैसे इसको fix करते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ, इसके लिए हमें क्या करना होता है, मैं आज की पूरी जानकारी दूँगा आपको, से पहले तो हम set को, set में से ये display है, इसको निकाल लेते हैं, इसको हम side कर देते हैं, ये पूरा funda क्या है, मैं आपको समझाता हूँ, जैसे ये set की display है, इस set से जो display उतारी है, और ये वाली जो display है, ये okay display है, नहीं, original display है, किसी type का आप देखी, कोई difference नहीं है, तो display unknown part आने का, एक reason है, सबसे पहले तो वो बताता हूँ, कि company ने set में जो ये display लगाई है, और display के उपर यहां देखी, आप इन्होंने दो IC दी है, तो ये जो IC है, ये वाली इसकी touch की IC है, इस touch IC में उन्होंने security डाली हुई है, जो कि CPU के साथ combined होती है, अगर हम इस part को change कर देते हैं, जैसे कि ये दूसरी display पे लगा देते हैं, तो ये जो IC है, उसका security का data है, वो miss match हो जाता है, और ये आता है कि unknown part शो करता है, अगर हम इस IC को, ये वाली जो IC है, जो new display है, इसको old display की IC से replace कर देंगे, तो ये message नहीं आएगा, थोड़ा detail में आपको बता हूँ, तो ये नई display है, जिस पे ये कह रहा है कि unknown part है, इस में से हमें ये IC उतार देनी है, और पुरानी जो हमारी ये display है, तूटी हुई जो display, original जो set के साथ की display है, company से जो लगके आई है, उस दूसरा, इस में एक true tone का matter होता है, true tone मैंने पुरानी display से नई display पर पहले ही read write कर दिया, उसका वीडियो नहीं बना पाया, मेरे ध्यान से निकल गया था, इस इस display से नई display से हमें, यह आई से निकालनी है, इसको हम safety से करसे निकालते हैं, सबसे पहले का आप भो देखिये, इस तरह से हम इस पर यह silver tape लगा देते हैं, यह safety के लिए लगा रहे हैं, अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, अब हमें इस IC को यहां से हटाना है, इसको हटाने का सबसे safe और सुरक्षित जो तरीका है वो इसको घिशाना है, grinding करना है इसकी, तो हम इस drill bit की मदद से, इस machine की मदद से इसको हट करेंगे, हुआ है. झाल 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 झाल